Hey what's up everyone, welcome back to VERMA EDUCATION once again. And आज की इस वीडियो में हम JSSC के न्यू वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। तो झारखंड पैरामेडिकल रेगुलर वैकेंसी आया हुआ है 2023 में। ये नोटिफिकेशन 31 दिसंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था एंड उसी को बेसिस में यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो समझ में आए तो कमेंट डाउन करना एंड अगर आपको इसके रेगुलर और भी वीडियो चाहिए, अभी अपडेट चाहिए तो कमेंट डाउन करना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो J P M C C E 2023 regular vacancy, ठीक है। तो किन लोग के लिए ये वैकेंसी आया हुआ है वो लोग भी यहाँ पर बात करेंगे। सिलेबस क्या रहने वाली है वो भी इस पीडीएफ में एक्सप्लेन्ड है। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर हमारा WhatsApp group पे भी ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको WhatsApp group का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर आपको कोई भी डॉक्यूमेंटेशन या फिर एरर मिलता है आपको फॉर्म फिलिंग में या फिर आ, कोई भी प्रॉब्लम है, देन आप वो जो नंबर है कॉल वाला नंबर उस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर एग्जामिनेशन फ़ी है ना वो हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है, ठीक है। और एस सी एस टी वालों रिजर्व कैटेगरी वालों के लिए फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर इस तरीके से रखा गया है। और जो डिसेबिलिटी वाले हैं वो लोग फॉर्म को फ्री भर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो वैकेंसी है वो फार्मासिस्ट वालों के लिए है, जिन लोगों ने भी डी फार्मेसी या फिर बी फार्मेसी कंप्लीट कर रखा है और अगर आप उसका सर्टिफिकेट झारखंड फार्मेसी काउंसिल से वेरीफाइड है, देन उन लोग के लिए जो वैकेंसी टोटल ना वो देख सकते हो 560 वैकेंसी है, ठीक है। टोटल 560 है। अगर आप कैटेगरी वाइज जाओ तो जनरल वालों के लिए 224 सीट्स है। अभी सेकंड वैकेंसी के बारे में बात कर लेते हैं। सेकंड वैकेंसी वो उन लोगों के लिए जिन लोगों ने एम एल टी कर रखा है, ठीक है। डी एम एल टी अगर आपने झारखंड से करा है या फिर आपका जो सर्टिफिकेट है वो झारखंड पैरामेडिकल से वेरीफाइड है डी एम एल टी या फिर बी एम एल टी के लिए, देन आप अप्लाई कर सकते हो। Six thirty six seat total blank है। उसके साथ साथ एक्सरे टेक्नीशियन, एक्सरे टेक्नीशियन में यहाँ पर आप देख सकते हो जो टोटल सीट ब्लैंक है वो 116 सीट है। अगर आपका सर्टिफिकेट वेरीफाइड है झारखंड पैरामेडिकल काउंसिल से, देन आप ये अप्लाई कर सकते हो। एंड उसके साथ साथ नर्सिंग वालों के लिए वैकेंसी आया है, जिन लोगों ने बी एस सी नर्सिंग कर रखा है या फिर जी एन एम कर रखा है, उन लोगों के लिए 1173 मतलब कि ग्यारह ग्यारह सौ तिहत्तर सीट से खाली है, जिसमें महिलाओं के लिए यहाँ पर दे रखा है, मतलब आप लोगों ने देख रखा था वो कैटेगरी 59, ऐसा कुछ नहीं है, ये थोड़ा सा चेंजेस होगा, ठीक है, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होगा, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये इतने सीट ब्लैंक हो रखे थे, मतलब कि चार, चार सीट पे आया हुआ है, ठीक है, मतलब कि चार कैटेगरी वालों के लिए ये वैकेंसी आया हुआ है। उसके साथ साथ अन्य कैटेगरी वालों के लिए नहीं आया हुआ है, अगर आपने ओटी कर रखा है या फिर कोई और कोर्स कर रखा है तो उन लोगों के लिए नहीं आया हुआ है, ठीक है। फिर एलिजिबिलिटी क्या रखा है देख सकते हो, यहाँ पर सैलरी भी एक्सप्लेन्ड है इसमें। एलिजिबिलिटी बेसिक है यहाँ पर diploma in B pharmacy, diploma in pharmacy या फिर बी फार्मेसी कंप्लीट होना चाहिए, झारखंड राज्य फार्मेसी से निबंधन रहना चाहिए। फिर लैब वालों के लिए भी सेम है, झारखंड राज्य पैरामेडिकल काउंसिल से निबंधित होना चाहिए। एक्सरे वालों के लिए भी सेम है, झारखंड राज्य पैरामेडिकल। एंड परिचारिका श्रेणी ए मतलब कि ग्रुप ए वालों के लिए इन लोगों ने जो एलिजिबिलिटी रखा है दैट इज़ जी एन एम का कोर्स रखा है, ठीक है। और झारखंड नर्सिंग काउंसिल से निबंधित होना आवश्यक है। अगर आपने बी एस सी नर्सिंग भी कर रखा है कोई इशू नहीं है, बट अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड जो भी डिटेल्स आपको चाहिए व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर लेना। See you next video, thank you for watching.